हेलो डियर आपका इस वीडियो के अंदर बहुत बहुत वैलकम है भाई इसके अंदर काफी जरूरी चीज के बारे में बात करने वाले हैं क्योंकि बच्चों ने फ्लड कर दिये हैं यह मेसेजिज यूटूब पर तो छोड़ो मतलब वट्सेप के उपर अपने टीम के पास इ इतने अटेम्ट कर गया हूँ तो क्या मैं टीर टू के त्यारी स्टार्ट कर दूँ नहीं कर दूँ यह सारी चीज़े पूछ रहे हैं तो एक बार इसको लोजिकली एनलाइज करें इस इसको आप मेरे साथ एक बार लोजिकली एनलाइज करो देखते हैं मतलब कि exactly चीज़े क्या है एक वर समझने कोशिस करते हैं तो क्या-क्या possibilities हो सकती हैं ठीक है क्या-क्या different scenarios हैं क्या-क्या different possibilities हैं तो एक तो number one आप यही पूछ रहे हो कि इतने number पर tier one clear होगा नहीं होगा इसके बाद का मैं decision क्यालूँ तो एक यह possibility है कि tier one clear होगा नहीं होगा एक दूसरी possibility इस है कि आप preparation करोगे की नहीं tier two की preparation start कर दूँ की नहीं कर दूँ यह दो possibility हैं देखते हैं जी scenario number one गुला भी रंग से scenario number one कि tier one आपका clear हो गया ठीक है और आपने preparation start कर दी आपने आज ही preparation start कर दी और बाद में हमें पता चला कि tier one भी मेरा clear हो गया actually पहले यह काम करना है आपने पहले यह काम करना है ना preparation start करूए नहीं करूँ बाद में हमें पता चलेगा कि tier one clear हो गया ठीक है तो इस चीज़ में कोई दिक्कत ही नहीं है किसीने preparation start करी tier two की tier one उसका clear हो गया everything going well second possibility आपने preparation start कर दी और आपका tier one clear नहीं हुआ कई वच्छे इसमें भी होएंगे tier two की preparation start कर दी और tier one clear नहीं हुआ third possibility आपने preparation start नहीं करी और आपका tier one clear हो गया तो आप उसके बाद preparation start करेंगे fourth possibility आपने preparation start नहीं करी और आपका tier one भी clear नहीं हुआ ठीक है तो यहाँ पर सब कुछ बढ़िया बढ़िया है सब चंगा सी one में तो कोई दिक्कत ही नहीं किसी बच्चे ने बढ़िया decision लिया उसका tier one भी clear हो गया करके उसने बढ़िया तयारी करी थी बढ़िया तरीके से paper दे के आया था यह चोथा है इसको विशवास भी नहीं है कि मेरा clear हो जाएगा और इसका हुआ भी नहीं यह भी self aware है अब मुझे एक बात बताओ इन में तो कोई problem है नहीं ज्यादातर बच्चे यहां पर अटके हुए है कि कही मतयारी शुरू कर दूँ और मेरा paper clear ना हो कही मतयारी शुरू ना करूँ और मेरा paper clear हो जाए तो यही पर head out तो एक बार मुझे बात बताओ गंदी situation कौन सी है इन दोनों में से मैं अपनी सलाहा दूँ एक बार आप तो कौन सा गलट decision है मेरे हिसाब से गलट decision है यह वाला यह worst है क्योंकि क्या हुआ कि इसने preparation start नहीं करी result की wait करता रहा क्योंकि फिलाल जो tier 2 है उसके लिए सबसे कीमती जो चीज है वो है आपका time इस time के अंदर आपने क्या करना है यह सारे subject जिक के English reasoning math यह सारे cover तो definitely नहीं करने है यह cover होंगे भी नहीं लेकिन इन में से जो आपके weak point है जिस topic के अंदर improvement हो सकती है वो चाट चाट के हमें क्या करने है इंप्रूव करने है वो revise करने है यह करना है में लिए यह करना है हमने है ना तो सबसे कीमती यह चीज है कि SSE का बरोसा नहीं उन्होंने December 2024 लिखाए तो हो सकता है पहले अप्ते में ले ले पहली तारिक को ले ले अब की बार उसने ऐसा किया है तो यह worst case है अब दूसरा scenario देखते हैं आपने preparation start कर दी और आपका clear नहीं हुआ अगर आप वाकई में government job चाहते हैं तो आप फिर से try करेंगे जनरली बच्चों के पास option नहीं होता मेरे पास भी option नहीं था कि लाइफ में जो काम कर रहे हैं उसके उपर काम चोड़ने का कोई option नहीं था ठीक है तो अगर आपने अच्छे से तियारी करी है और tier 1 clear होने की व order पर आप रहे गए तो ठीक ठाक तियारी करी है तो उसके बाद अगर आपने तियारी start कर दी और नहीं हुआ तो क्या ये खराल जाएगी ये तियारी खराल नहीं जाएगी क्योंकि एक level पर आपने तेयरी कर रखी है हाँ यहाँ पर बच्चों को यह लगेगा कि tier to batch लू नहीं लू कहीं से भी आप लो उसके अंदर invest करू नहीं करू देखो अभी जिन बच्चों का यह clear हो जाएगा वो यह सब कुछ कवर नहीं कर पाएंगे इन में से maximum चीज़े कवर करने की कोशिस करेंगे जो ज्यादा important है जो उनकी weak है कुछ चीज़े रह जाएंगे कुछ वो tier one में भी किया है उनोंने दो महिने के अंदर बिल्कुल सब कुछ बड़ी हड़बड़ी में होगा 11-12 गंटे हमें देने पड़ेंगे तो अगर आपको बाद में पता लगता है आपने तियारी स्टार्ट करी कि आपका पेपर नहीं हुआ clear नहीं हुआ तो फिर आप तसली से इनको complete कर लेना तो आप self study से करो कहीं से भी करो किसी बैच से भी करो tier two का बैच भी ले लिया हो सकता आप लोगों को लग रहा हूँ कि लेकिन नहीं होएगा एक पर खुद यह चीज सोचो आप चीजों को ऐसे analyze किया करो अब आगे बढ़ते हैं cut off की sir cut off बता दो आपने तो यह बताया ही नहीं कोई number तो दे देते देखो मैं आपको एक बात बताओ educated guess लिया जा सकता है कि इतनी है सारे factors को मद्दे नजर करते हुए एक number के उपर हम पहुँच सकते हैं वो educated guess ही होगा guess होगा कोई भी बंदा आज के दिन ऐसे bet करेगा क्या कि इतनी ही cut off जाएगी मैं guaranteed देता हूँ मैं affidavit बनवा रहा हूँ कि इतनी cut off नहीं गई तो मेरी जमीर मेरा जायदाद सब कुछ जो भी है मैं बेच कर बत्चो में पैसे बाढ़ दूँगा मैं इतना शोर हूँ इस चिसके बारे में है कोई इतना शोर नहीं है तो हमें पता है और मैं यह नहीं बुल रहा किसी कोश और होना चाहिए नहीं भी होना चाहिए क्योंकि factor इतने जाता है तो भाई सिद्धी सी बात है आपने कैसी तियारी करी है कैसा आपका paper है आपको पता है आप कहां stand करते है इमानदारी से बताओ आपको पता है थोड़े मोटे confusion में होगे तो यह decision ले लोगे तो इसमें कोई घटा नहीं है सबसे best मेरा चोटा भाई होता तो उसको मैं यह decision लेने के लिए बोलता है क्या कि तियारी कर लो तियारी start करतो यह हुआ तो well and good यह नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है रहेगा फिर सब को यहीं बताता है फिर रहेगा बस मैंने यह ठीक decision नहीं लिया तो यह best scenario है यह second best scenario है तो अगर आप यह ही start करतो तो second best मेर होगे worst case में second best मेर होगे clear है तो इतने सारे factor है उतना right आपको नहीं बताया जा सकता बताया नहीं जा सकता bet करके तो नहीं बताया जा सकता अगर कोई guarantee लेता कि यह लो ऐसे मैं bet करता हूँ कोई नहीं करेगा करना भी नहीं चाहिए समझ में आगे बात reality क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ मैं आपको बता देता हाँ मैं इतना बोल सकता हूँ कि 100 नमबर आ रहे हैं तो भाई मत करो तयारी तो उतनी तो समझा आप में भी होगी मत करो तयारी यानि कि अगले साल के foundation के त्यारी कर लो starting से त्यारी कर लो 100 नमबर आ रहे हैं तो ठीक है next over analysis क्यों जिस paralysis जब हम कई बार चीज़ों का over analysis कर देते हैं यह होगा पिछले साल inspector की एकट वो गई यह गई वो गई वो गई वो गई डीप में जा रहे हैं उस zone की इतनी गई इस zone की इतनी गई उसी में लगे पड़े हैं फिर काम नहीं हो पाता, जो result जो आता है वो एक ही चीज़ की वज़े से आता है, action की वज़े से, action की वज़े से result आता है, जब आप काम करते हो, लेकिन आप result को ही इतना analyze कर डालो, ये करूँगा, वो करूँगा, वो करूँगा, तो action लेने का time कहा बचेगा, आप फल में ही इ एक चिली की काहानी सुनते थे न, एक बकरी लाओंगा, फिर उससे दूद देगी, फिर उसके बच्चे होएंगे, उस वो दूद देगी, फिर इतने घड़े हो जाएंगे दूद के, ऐसे, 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 तो ये वो वाला मामला है, एक मोटा मोटा में पता होना चाहिए, competition के ल ये चीज़े पूचता तो, है कि अगर थोड़े से भी chances लग रहे हैं, रोज रोज दिमाग मत का, फिर बहुत सारे message दो रहे थे भाई, और, so that's all, इस वीडियो के अंदर मैं इतना ही कहना चाहरा था, उमीद है कि आप right decision ले पाओगे भाई, अपना point of view आप comment में रख सकते हो, और जो अपना quick revision batch था, उसकी update मैं पहले ही देना चाहरा हूँ, कि भाई, फिलाल quick revision के batch के अंदर मैं वीडियो नहीं ला पाऊंगा, फिलाल YouTube के उपर, tier 2 के लिए भी नहीं ला पाऊंगा, मैंने बोला था, इसलिए मैं आपको पहले ही update कर रहा हूँ, यह ना हो कि कई ब अगली वीडियो के अंदर मिलता हूँ